Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करते रहें। Today's makeup tutorial is how to ready for reels. तो फर्स्टली मैंने अपने फेस पर प्राइमर लगा लिया है। उसके बाद मैं अपनी आईब्रो को फिल करना स्टार्ट कर रही हूँ। मैं अपनी आईब्रो को फिल करने के लिए ले रही हूँ क्रीम प्रोडक्ट। तो इससे मैं अपनी आईब्रो को अच्छे से फिल कर लूँगी। मैं अपनी फर्स्ट आईब्रो को फिल कर रही हूँ, जिसके आप लोग देख सकते हैं। अगर आप लोगों को आईब्रो फिल करना नहीं आता तो इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग देख लेना how to fill your eyebrows. तो मैंने अपनी फर्स्ट आईब्रो को फिल करी है। सेम इसी तरीके से मैं अपनी दूसरी आईब्रो को भी फिल कर लूँगी। अब मैंने एक एक्सपोली लिया है, उसकी हेल्प से मैं अपने जो भी आईब्रो के एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। तो अब इसके बाद हम अपनी आईब्रो के नीचे लगाएंगे आई प्राइमर, जिससे हमारा बेस हो जाएगा सेट। तो मैं अपनी आइज़ पर आई प्राइमर लगा रही हूँ फुल आइज़ पर, because हम अपना Eyes makeup भी करेंगे। तो प्राइमर लगाने से ये होता है जो भी आपके आई शेडो के शेड्स आप लगाते हैं वो बहुत अच्छे से शो होते हैं। तो I hope आप लोगों को आई प्राइमर या बेस कुछ भी लगाना चाहिए जो भी अवेलेबल हो। तो इसके बाद मैंने अपनी सेकेंड आईब्रो को आइज़ पर भी आई प्राइमर लगाना स्टार्ट कर दिया है, जिसके आप लोग देख सकते हैं। आई प्राइमर को लगाने के बाद मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी, इसकी हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी प्रोडक्ट को। हमारा प्रोडक्ट अच्छे से ब्लेंड हो चुका था, इसलिए अब मैंने एक शिमरी शेड का लिया है आई शेडो। तो मैं अपनी आईलिड पर इसको अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। मैंने सिर्फ वन शिमरी शेड लिया है, तो इसको मैं अपने फुल आईलिड पर अप्लाई करूँगी। तो इस तरीके से आपने अप्लाई करना है। और मैं अपनी दूसरी आईब्रो पर भी सेम उसी टेक्निक की हेल्प से अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ और उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ इस फ्लफी ब्रश की हेल्प से। तो इसकी ब्लेंडिंग हो चुकी है डन। तो ब्लेंडिंग करने के बाद मैं अपनी आइज़ पर लगाने वाली हूँ आईलाइनर। तो आईलाइनर लगाने के जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैं विंग आईलाइनर लगा रही हूँ। अगर आप लोगों को नहीं पता कि विंग आईलाइनर कैसे लगाते हैं तो मैं आप लोगों के लिए how to apply eyeliner का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ। तो इसको अच्छे से अप्लाई करने के बाद मैं अपनी दूसरी आइज़ पर भी सेम आईलाइनर ड्रॉ कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं wing eyeliner. It is a very easy for you अगर आप लोग इसकी प्रैक्टिस करते रहोगे तो। तो आईलाइनर लगाने के बाद मैं अपनी आईज़ पे लगाऊंगी सेकंड आईलाइनर, जो कि सिल्वर ग्लिटरी आईलाइनर है। तो because हम थोड़ा डिफरेंट सा लुक कर रहे हैं इसलिए मैंने ये इस तरीके का आईलाइनर लगाया, क्योंकि एवरी टाइम ब्लैक वेयर करने से वो थोड़ा नॉर्मल सा लुक आ जाता है। तो इसलिए मैं टू टाइप ऑफ आईलाइनर अपनी आई पर अप्लाई कर रही हूँ। उसको अप्लाई करने के बाद अब मैं लगा रही हूँ अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र को लगाने के बाद मैं इसको अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ with the help of my hands and fingers. तो आप लोग देख सकते हैं इसको अप्लाई करने के बाद मेरे फेस पे एक अच्छा सा ग्लो आ गया था। तो इसको ग्लो आ गया है। तो अब हम अपने फेस का Makeup करने वाले हैं स्टार्ट। तो फर्स्टली मैंने अपने फेस पे लगाया, चीक्स पर लगाया है क्रीम ब्लश। तो मैं इसको अच्छे से ब्लेंड करी। तो मुझे एक सॉफ्ट पिंक चीक्स वाला लुक चाहिए था, तो इसलिए मैंने क्रीम ब्लश को पहले अपने चीक्स पर अप्लाई किया। उसके बाद मैं अपने फेस पर करने वाली कॉन्टोरिंग। तो इसको ब्लेंड करने के बाद मैंने एक कॉन्टोर स्टिक लिया। मैं कॉन्टोरिंग क्रीम कंटोर करी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं चीक्स की कॉन्टोरिंग, और मैं अपने चिन की कॉन्टोरिंग करूँगी। उसके बाद नोज़ एंड फोरहेड। अगर आप लोगों का फोरहेड ब्रॉड नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, because contouring जिनका भी चबी फेस होता है उन लोगों के लिए होता है। अगर आप लोग स्लिम है तो आपको कॉन्टोरिंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो मैं अपने कॉन्टोरिंग को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। इसी तरीके से मैं अपने फुल फेस की कॉन्टोरिंग को डन कर लूँगी। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं अपनी आइज़ पर लगाने वाली हूँ आई कंसीलर नीचे। मोस्ट ऑफ the time मैं कंसीलर यूज़ नहीं करती, तो मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही थी, मैं देखना चाहती थी कैसा लगता है डिफरेंस। तो ये डिफरेंस बहुत अच्छा लग रहा था। इसके अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब मैं अपने फेस पे लगाने वाली हूँ फाउंडेशन। तो मैंने मीडियम कवरेज वाली फाउंडेशन यूज़ की अपने फेस पर, because मुझे थोड़ा सॉफ्ट पिंकिश लुक चाहिए था। अगर मैं फुल कवरेज वाला फाउंडेशन लगाती तो ये मुझे लग रहा था कि मेरा जो लुक है वो हाइड हो जाएगा, तो इसलिए मैंने मीडियम कवरेज का यूज़ किया। इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से ब्लेंड करना है। ब्लेंडिंग करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो भी फेस का प्रोडक्ट है वो बिल्कुल भी वो नहीं हुआ, उड़ा नहीं। तो जैसे कि अब जैसा लुक मुझे चाहिए था ये वैसे ही लग रहा था मेरे चीक्स पे। इसके बाद मैं अपने फेस पे लगाने वाली हूँ लूज़ पाउडर अपने सारे बेस को सेट करने के लिए। अब मैंने लूज़ पाउडर को लगा लिया है। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब अब मैं अपने लिप्स पे लगाने वाली हूँ लिपस्टिक। ये मैंने पिंक कलर का शेड लिया है, एकदम लाइट सा। ये बहुत अच्छा सा सॉफ्ट लुक दे रहा था मेरे चीक्स को, इसीलिए मैंने इसको अप्लाई किया। इसको अप्लाई करने के बाद हमारी लिपस्टिक हो चुकी है डन। तो मैं अपने बोन एरियाज़ पर लगाने वाली हूँ हाइलाइटर नोज़ पर। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करते रहिए for more informative videos about makeup. तो ये चलिए हम देखते हैं हमारा फाइनल लुक। ये मेरा फाइनल लुक है। I hope you like this video.